श्री राधे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Hare Krishana Ras में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए पौष मास के शुक्ल पक्ष में जो एकादशी होती है उसके बारे में बताऊंगा। एक बार श्री युधिष्ठिर जी भगवान श्री कृष्ण से कहते हैं कि हे केशव, हे माधव, आप कृपा करके मुझे पौष मास के शुक्ल पक्ष में जो एकादशी आती है उसके बारे में बताइए। तब भगवान श्री कृष्ण युधिष्ठिर से कहते हैं कि राजन, पौष मास के शुक्ल पक्ष की जो एकादशी है मैं तुम्हें उसके बारे में बताता हूँ। ये संसार की हित की इच्छा से मैं तुम्हें इसका वर्णन करता हूँ। राजन, पूर्वोक्त विधि से ही यत्न पूर्वक इसका व्रत करना चाहिए। इसका नाम पुत्रदा है। ये सारे पापों को हरने वाली उत्तम तिथि है। सारी कामनाओं और सिद्धियों के दाता भगवान नारायण इसी दिन के अधिदेवता हैं। चराचर प्राणियों सहित समस्त त्रिलोकी में इससे बढ़कर कोई दूसरी तिथि है ही नहीं। पूर्व काल की बात है, भद्रावती पुरी में राजा सुकेतुमान राज्य करते थे। उनकी रानी का नाम था चंपा। राजा को बहुत समय तक कोई वंश धर पुत्र नहीं हुआ, इसलिए दोनों पति पत्नी हमेशा चिंता और शोक में डूबे रहते थे। राजा के पितृ उनके दिए हुए जल को शोकोच्छ्वास से गर्म करके पीते थे। राजा के बाद कोई ऐसा दिखाई नहीं दिया जो हम लोगों का तर्पण करेगा, ऐसा सोचकर पितृ दुखी रहते थे। एक दिन राजा घोड़े पर सवार हो गहर वन में चले गए। पुरोहित आदि किसी को भी इस बात का पता न था। मृग और पक्षियों से सेवित उस सघन वन में राजा घूमने लगे। रास्ते में कहीं सियार की बोली सुनाई देती तो कहीं उल्लुओं की। जहां तहां रीछ और हिरण दृष्टिगोचर हो रहे थे। इस प्रकार घूम घूम कर राजा वन की शोभा देख रहे थे। इतने में दोपहर हो गई। राजा को भूख और प्यास लगी। वे पानी की खोज में इधर उधर घूमने लगे। किसी पुण्य के प्रभाव से उन्हें एक उत्तम सरोवर दिखाई दिया, जिसके पास मुनियों के बहुत सारे आश्रम थे। शोभाशाली नरेश ने उन आश्रम की तरफ देखा। उस समय शुभ की सूचना देने वाले शकुन होने लगे। राजा का दाहिना नेत्र और दाहिना हाथ फड़कने लगा, जो उत्तम फल की सूचना दे रहा था। सरोवर के तट पर बहुत से मुनि वेद पाठ कर रहे थे। उन्हें देखकर राजा को बड़ा हर्ष हुआ। वे घोड़े से उतरकर मुनियों के सामने खड़े हो गए और पृथक पृथक उन सबके वंदना करने लगे। वे मुनि उत्तम व्रत का पालन करने वाले थे। जब राजा ने हाथ जोड़कर बार बार दंडवत किया, तब मुनि बोले, राजन, हम लोग तुम पर प्रसन्न हैं। राजा बोले, आप लोग कौन हैं, आपके नाम क्या हैं तथा आप लोग किस लिए यहाँ एकत्र हुए हैं, सब सच बताइए।
मुनि बोले, राजन, हम लोग विश्वदेव हैं, यह स्नान करने के लिए आए हैं। माघ निकट आया है, आज से पांचवें दिन माघ का स्नान है। आज ही पुत्रदा नाम की एकादशी है, जो व्रत करने वाले मनुष्य को पुत्र प्रदान करती है। राजा ने कहा, विश्व देवगण, यदि आप लोग प्रसन्न हैं तो मुझे पुत्र दीजिए। मुनि बोले, राजन, आज ही के दिन पुत्रदा नाम की एकादशी है, इसका व्रत बड़ा ही विख्यात है। तुम आज इस उत्तम व्रत का पालन करो। महाराज, भगवान केशव के प्रसाद से तुम्हें अवश्य ही पुत्र प्राप्त होगा। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, युधिष्ठिर, इस प्रकार मुनियों के कहने से राजा ने उत्तम व्रत का पालन किया। महर्षियों के उपदेश के अनुसार विधि पूर्वक पुत्रदा एकादशी का अनुष्ठान किया है। फिर द्वादशी को पारण करके मुनियों के चरणों में बार बार सिर झुकाकर राजा अपने घर के चले गए। उसके बाद रानी ने गर्भ धारण किया। प्रसव काल आने पर पुण्यकर्मा राजा को तेज, तेजस्वी पुत्र प्राप्त हुआ है, जिसने अपने गुण से पिता को संतुष्ट किया है। वह प्रजाओं का पालक हुआ। इसलिए राजन, पुत्रदा का उत्तम व्रत अवश्य करना चाहिए। मैंने लोगों के हित के लिए तुम्हारे सामने इस Ekadashi Vrat का वर्णन किया है। जो मनुष्य एकाग्रचित होकर पुत्रदा का व्रत करते हैं, वे इस लोक में पुत्र पाकर मृत्यु के बाद स्वर्गगामी होते हैं। इस महात्म्य को पढ़ने और सुनने से अग्निष्टोम यज्ञ का फल मिलता है। तो ये थी पुत्रदा एकादशी के व्रत की कथा जो मैं आपके लेके आया। आगे भी Ekadashi Vrat की कुछ कथा कहानी किस्से प्रसंग आप तक लाता रहूंगा। आज के प्रसंग को यहीं विराम। जय जय श्री राधे।